हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ भोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cookwithbholi में। तो आज हम कद्दू की चटपटी सी खट्टी मीठी वाली सब्जी बना करके तैयार करेंगे। तो जिन्हें कद्दू पसंद है वो तो बड़े चाव से खाते हैं और जिन्हें नहीं पसंद वो बिल्कुल इन्हें खाना तो क्या देखना भी पसंद नहीं करते हैं। लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं होगा। तो जिन्हें कद्दू की सब्जी पसंद नहीं है वो भी उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे अगर आपने इस तरीके से कद्दू की सब्ज़ी बनाई तो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कद्दू लिया है, ये 500 ग्राम की है कद्दू। सबसे पहले मैंने इन्हें काट लिया है इस तरीके से। जो इसके ऊपर का वो छिलका होता है ना, उसे मैंने हटा लिया है क्योंकि वो बहुत कड़े होते हैं और पकने में बहुत ज़्यादा समय लगता है उसे। तो अगर आप कच्चा वाला ले रहे हैं तो उसका छिलका जो पतला होता है आप चाहें तो रख सकते हैं उसे, या मेरी तरह आप हटा भी सकते हैं। और मैंने ये पका हुआ लिया है, तो एक हरा वाला कद्दू भी आता है, दोनों में से कोई भी ले सकते हैं सब्जी बनाने के लिए। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने 3 बड़े चम्मच तेल डाला है और यहाँ पर तड़के के लिए मैंने 5 खड़े मसाले लिए हैं। तो 1 चम्मच यहाँ पर राई के दाने हैं और 1 चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ है और आधा चम्मच से कम मेथी के दाने हैं और आधा चम्मच से कम कलौंजी सीड्स है या मंगरेल जिसे बोलते हैं हम। तो इस तड़के के साथ में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप इसमें से कोई भी मसाले स्किप ना करें। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाए हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे और जैसे ही ये क्रैक हो जाए इसमें हम 3 सूखी लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा इन्हें भून लेंगे ताकि मिर्ची का फ्लेवर तड़के में अच्छे से उतर जाए। अब यहीं पर जो कद्दू हमने काट करके रखा था उसे डाल देंगे और ढक्कन लगा करके 2 से 3 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। फ्लेम हमें लो रखना है। तो चलिए 3 मिनट हो चुके हैं, अब हम सब्जी को मिक्स कर लेंगे एक बार। तो ये वाली कद्दू की जो सब्जी होती है वो पूड़ी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप जब भी ये कद्दू की सब्जी बनाएं एक बार पूरी के साथ में आप ज़रूर ट्राई करके देखिए इसे। अब हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे इसमें। तो 1.5 छोटा चम्मच यहाँ पर धनिया का पाउडर है, 1 छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर और 1.5 चम्मच यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, स्वाद अनुसार। या 2 छोटा चम्मच यहाँ पर हम नमक डाल देंगे। फ्लेम को अभी हमें मीडियम रखना है। सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब एक छोटा साइज का यहाँ पर टमाटर है, इसे मैंने बारीक काट लिया है। एक से ज़्यादा टमाटर हमें यहाँ पर नहीं डालना है क्योंकि जैसे ही हम टमाटर डालते हैं सब्जी एकदम गीली सी हो जाती है और हमें इसे सूखा ही रखना है। सब्जी हम सूखा बना रहे हैं। अब इसे 2 से 3 मिनट के लिए टमाटर गलने तक हम और, और पका लेंगे। तो लीजिए 3 मिनट हो चुके हैं। 1 चम्मच यहाँ पर कसूरी मेथी डाला है मैंने। इस तरह से हाथ से क्रश कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए। यदि आपके पास है तो आप डालिए, नहीं तो आप इसे हटा भी सकते हैं। 1 चम्मच यहाँ पर गरम मसाला है। तो ये देखिए टमाटर अच्छे से गल चुकी है। अब हम वापस से सब्जियों को मिक्स कर लेंगे।
एक चम्मच यहाँ पर मैंने आमचूर का पाउडर डाला है। एक चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पर मैंने शक्कर डाला है। तो अगर आपके पास जो कद्दू है वो मीठी है तो आप शक्कर कम डालिए, अपने स्वाद के अनुसार डालिए। अब इसे मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसे हमें और पकाना है। तो ये लीजिए, वापस से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। इसमें हम ऊपर से धनिया की पत्तियाँ डालेंगे, गैस को बंद कर देंगे और वापस से इसे चम्मच चला करके ढक करके ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो धनिया की पत्ती है इसका फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। तो ये सब्ज़ी बहुत ही कम समय में पक करके तैयार हो जाती है। और ये लीजिए, हमारी कद्दू की खट्टी मीठी सी सब्ज़ी बहुत ही चटपटी सी बन करके तैयार है। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देख, आप सभी को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।